जनरल बकत खान की पहचान 1857 की क्रांती में एक मुख्य क्रांती कारी के रूप में है वो क्रांती कारियों की सेना के कमांडर इनचीफ थी इसके अलावा वो एक कुशल प्रशासक अनुभवी योद्धा और सक्षम नेता भी थी नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे योट्यूब चैनल दीपावली जीवनी इतिहास में जहां आज मैं आपको जनरल बकत खान का जीवन परीचे बतानी जा रही हूँ सब्सक्राइब केजिए चैनल को और बेल एकन को प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बकत खान की जीवनी पर एक छोटा सा सवाल पूशना चाहूंगी क्या आप जानते हैं कि 1979 में बकत खान पर एक फिल्म भी आ चुकी है आप हमें उस फिल्म का नाम कॉमेंन सेक्षन में लिखकर जरूर बताएं उनके पिता का नाम अब्दुल्ला खान था जोकी नाजिब ओड दुल्हे के भाई थी बकत खान गुलाम कादिर खान रूहेला के कजन भाई थी मतलब बकत खान का रूहेला वन्ष से सीधा संबन था 1774 तक रूहेला वन्ष के पास अवद का शासन था लेकिन कलांतार में ये इन से छीन कर अंग्रेजों तक पहुँच गया और 1801 के बाद तो अंग्रेजों की राज्य में प्रभाविता बढ़ जाने से उनकी अंग्रेजों से दुश्मनी हो गई जनरल बक्त खान का जनम रोहिला खंड के बिजनौर में हुआ था बाद में वो इस्ट इंडिया कमपनी में सूबेदार बन गए 40 वर्षों तक बंगाल में घुर सवारी करके और पहले अंग्लो अफगान युद को देखकर जनरल बक्त खान ने काफी अनुभव लिया था अंग्रेजों के बढ़ते प्रभाव के बीच में मुगल समराज्जी को स्थायत्व देने के लिए उन्होंने कोर्ट ओफ एड्मिनेस्ट्रेशन बनाया था जिसके सदस्य को आर्मी और सरकारी विभाग से चुना जाता था उनका सम्मान एक योग्ये प्रशासक के रूप में किया जाता था उनके योग्ये प्रशासक होने का सबूत मुण्शी जीवन लाल की अंग्रेजों को लिखे पत्र में मिलता था जिसमें मुन्शी ने लिखा था कि बक्त खान ने उन्हें बहुत अच्छे फैसले लिये हैं नमक और शक्कर पर कोई टेक्स नहीं हैं उन्होंने विद्रोयों द्वारा की जा रही लूट पर भी रोक लगाई है और ये आदेश भी जारी किया था कि यदि कोई लूट करता तो उसके हाथ काट दिये जाएंगे दुकानदारों को पूरी सुरक्षा दी जा रही है और उन्हें हत्यारों का उप्योग करने को प्रिरित किया जा रहा है जिनके पास हत्यार नहीं है उन्हें उपलप्त करवाए जा रही है दिल्ली बजार से सैनिको को हटा लिया गया है क्योंकि वहाँ पर आम जन जीवन प्रभावित हो रहा है दिल्ली केट के बाहर कैम्प लगे जा रही है सैनिकों को वेतन दिया जा रहा है और उन्हें आर्मी में काम करने के लिए उनकी जागीर लोटाने का भी वादा किया जा रहा है अपने दुश्मनों को हराने के लिए जनरल बकत खान हमेशा नए नए तरीके अपनाते थी जिससे दुश्मनों को उनके अगले कदम का अंदाजा नहीं लग पाता था जैसे 9 जुलाई को जब उन्होंने अंग्रेजों को शक्ति पहुचाने का प्रियास किया तब उनकी योजना थी कि वो अपने सैनिकों को अंग्रेजी अंग्रेजों की सफेद पहशाग पैना कर भेजेंगे जिससे अंग्रेज कन्फियोस हो गए और उन्हें अंग्रेजों के कैम्पे खुसने का मौका मिल गया बक्त खान की सैनिय अचीव्मेंट बहुत जादा थी चाहिए वो अंग्रेजों के 300 घोडों को छीन कर उनके मालिक तक पहुचना हो या बरेली और नीमिच में अंतिम हमलों की भूमिका तै करना जिससे अंग्रेज सरकार को आकिर में उनसे संधी करनी पड़ी हाला की अंत में बक्त खान की बहुदरी और लीडर्शिप काम नहीं आ सकी आठ जुन को अंग्रेजों ने दिल्ली को घेर लिया इसके बाद कश्मीरी गेट पर भी आक्रिमन कर दिया 1857 की क्रांती में हिंदू और मुस्लिम एक्ता का सबसे अच्छा उधारन माना जाता है वास्तव में इस क्रांती की शुरुवात अंग्रेजों द्वारा हिंदू मुस्लिम की धार्मिक भावनाओं पर चोट पहुचाने के कारण ही शुरू हुई थी उस समय ब्रिटिश आर्मी नई राइफिल लाई गई थी जिसके कार्तूस पर से ग्रीस को मू लगा कर हटाया जाता था और ये अववा थी कि इसमें गाई और सुवर की चर्बी का उपयोग हुआ है इसलिए दोनों ही वर्ग अंग्रेजों के खिलाफ मैदान में उतर गए और राष्टिय स्तर पर अधिकारी क्रूप से इनका नेत्रत्व बहादुर्शा जफर कर रहे थी लेकिन ये हर कोई जानता था कि क्रांतिकारियों के सेना को और युद का मोर्चा जनरल बगत कान संबाल रहे थी बरेली में सेना ने 31 मई 1857 को विद्रो किया था शुर्वाती अव्यवस्ता लूट और मार कार्ट के बाद वीर बगत कान को क्रांतिकारियों का नेता घोशित कर दिया गया था और बगत कान 1 जुलाई 1857 को अपने रोहिला के सीफी की फौज और 4000 मुसलिम जिहादी के साथ दिल्ली पहुँचे वैसे उनके चालक और बहादुरे मिलिटरी मैन होने की सूचना उनसे पहले ही दिल्ली तक पहुँच गई थी उस समय के अंतिम मुगल शासक बहादुर शाथ जफर को राचनिती में कोई रूची नहीं थी उसने बगत खान के दिल्ली पहुँचते ही उन्हें शाही तलवार और बकल भेट की लेकिन बगत कान ने ये नजराना लेने से मना कर दिया इसके बाद जल्दी बकत खान ने राजा की मदद करनी शुरू कर दी उन्होंने साफ शब्तों में जफर से कहा कि तुम एक अच्छे राजा नहीं हो लेकिन अब भी संभावना है तुम अपनी सेना का सही उपयोग कर सकते हो क्योंकि अंग्रेजों को मुझसे बहतर कौन जान सकता है ये सब कुछ इतना सीधा और सपश्ट कहा गया कि हर कोई चकित था लेकिन इसके बदले भी बहादुर शाह जफर ने नरास होने की जगा अपने बेटे मुगर मिर्जा को हटा कर बकत कान को गवर्नर जनरल बना दि एक पूर्व सूबेदार ने भी जफर से कहा कि बकत खान अभी उनके पक्ष में है जो जान पर खेल कर भी मुगल राजा का नाम नीचे नहीं होने देगा और भारतियों को जीत दिलवा कर ही रहेगा 1857 की क्रांती के बाद बकत खान के नेपाल चले जाने की खबर आई और ये भी कहा कि उन्हें अंग्रेजों ने वहां मार गिराया है और उन्हें स्वत के नाना सेर में दफनाया गया है स्वत के इतिहास वादू का कहना है कि युद 5857 का हारने के बाद बक्त खान ने स्वत के अकॉंड की सरुक्षा में अपना बचा हुआ जीवन व्यतीत किया था सेना ने निश्कासित होने के बाद से मिर्जा मुगल बक्त खान से नरास था बक्त खान की स्पष्ट वादिता उनकी मदद नहीं कर सके बक्त खान स्पष्ट वादी होते हुए भी राज कुमार को साफ नहीं कह सके कि वो सेना और इसके मामलों से दूर रहे जबकि ये हर कोई जानता था कि वो बहुत आयोग्य है बक्त खान की नेतरत्व शम्ता और मिलिटरी ग्यान को देखते हुए मुगल समराट ने उन्हें साहिब आलम बहादुर की उपादी भी दी थी इसके अलावा उन पर प्रिटेश जासूस होने का आरोब भी लगा चाहे अलीपुर में आर्मी का दुर्ग मनाली ब्रिच जीतने में मिली सफलता हो सबका इलजाम जनरल पर लगा यहां तक कि जाफर को भी शक होने लगा और उन्होंने जुलाई के अंत तक बक्त खान को जनरल के पद से हटा दिया था 1979 में जनरल बक्त खान पर एक उर्दू में पाकिस्तानी फिल्म बनी थी जिसे सरशार अक्तर मालिक ने निर्दर्शत किया था और नोशिन मालिक ने प्रडियूस किया था फिल्म में मुहम्मद अली यूसिफ खान सुल्तान राही और सुधिर मुख्य किरदारों में थी अंग्रेजों से युद किया था 1857 की क्रांती में युद्धाओं के नाम में हिंदो या मुसल्मान के नाम नहीं थे क्योंकि अंग्रेज तात्य तोपे से भी परिशान थे और बक्त खान से भी आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कॉमेंन सेक्षन में लिखकर जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले और साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद